नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर रिशेप शर्मा आज की वेडियो में मैं आपको एक बहुत कॉमन पोस्ट कोविड फंगल इंफेक्शन के बारे में बताऊंगा जिसे म्यूकर मैकोसिस या जाइगो मैकोसिस भी कहते हैं और अभी रिसेंटली इंडिया में बहुत से मैकोसिस के कई केसे सामने आये हैं और इसके वजय से जो पेशेंट के आँखों की रोश्नी है वो भी चली गई है और कई पेशेंट्स में ये फैटल भी प्रूव हुआ है तो इसलिए ये वीडियो मैंने आपको म्यूकर मैकोसिस के इंफोर्मेशन देने के लिए बनाया है और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कब आपको suspect करना है आपकी म्यूकर मैकोसिस हो सकता है इसके लबा म्यूकर मैकोसिस के symptom क्या है कौन से patient risk में है म्यूकर मैकोसिस में इसके लबा मैं आपको कुछ preventive tips बचाव के कुछ उपाय बताऊंगा म्यूकर मैकोसिस से यह उसे उसे एक्षेक्ट नहीं करती उसके शरीर को और मुकर माइसिटी इंफेक्षिन उन लोगों के करती है जिनकी इम्मुनिटी कम होगी है जैसे कि old age persons या diabetic patients जिनकी blood sugar levels है वो बड़ी हुई है या फिर जो cancer के patients है या वो patients जिनमें immunity कम करने वाली दवाईया जैसे कि steroids या immunomodulator drugs जैसे कि tocilism आप यह चल रही है तो इन patients में mucormycities infection cause करती है इसके लिवा humidified oxygen से भी mucormycosis का खत्रा बढ़ जाता है और अभी ये post covid patients में इसलिए फैल रही है क्योंकि covid के treatment के अंदर steroids यूज हो रहे हैं immunomodulator drugs जैसे कि tocilism आप यूज हो रही है और oxygen support में humidified oxygen यूज हो रही है और यह तीनों चीज़े treatment part है तो इसकी वज़े से जो post covid patients हैं उसमें mucormycosis का खत्रा है वो बढ़ गया है इसके लिवा डाबटिक covid patients मे भी mucormycosis के बहुत से case सामने आ रहे हैं और यह mucormycities fungi है यह हमारी आखों को, sinuses को और brain को effect करती है और इसकी वज़े से patient की जो आखों की रौशनी है वो जा सकती है और कई extreme cases में patient की death तक हो सकती है और इसी type की infection है वो इस time पर इंडिया में post covid patient से मिल रहे हैं और इसके ल mucormycities ने patient के brain को, sinuses को या eyes को effect करा है तो patient को face के एक side सूना पना सकता है, सूजना सकती है या face के एक side में दर्द होता है patient को इसके लब पेशन्ट को आखों के around दर्द हो सकता है या सूजना सकती है इसके लब पेशन्ट को drooping of eyelids हो सकता है इसके लब पेशन्ट को आखों मे आग बla верх एश जानी भूरे रंग का या काले रंग का डिस्चार्ज आता है। इसके लाव पेशन क के नाक के पास में काले रंग के निशान मन जाते हैं। इसके लाव पेशन्ट को बुखार भी आ सकता है और अगर जो यह मुकर माइकोसिस है अगर पेशन्ट के फेफड़ों को एफेक्ट करता है तो पेशन्ट को खांसी आ सकती है पेशन्ट को बुखार आ सकता है पेशन्ट को चेस्ट पेन हो सकता है यानि कि सीने में दर्द हो सक तो पूस्स्ट कोविड पेशेंट्स याःबटिक पेशेंट्स जिनकी इम्मुनिटी कमजोर है वो इन लक्षनों को लेकर सिंटम्स को लेकर साफधान रहे और अपनी जो डॉक्टर हैं उनकी टच में रहें उनकी कॉन्टाक्ट में रहें नेक्स्ट मैं आपको इससे कुछ बचाव के तरीक है, कुछ प्रिमेंटिव टिप्स बताता हूँ, तो इसमें सबसे जो इंपोर्टेंट बात है, वो यह है कि कभी भी आप स्टिरोइड्स बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के यूज ना करें, हमेशा डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद, प्रिस्क्रिप्शन लेने के बाद ही स्टिरोइड्स को यूज करें, इसके लबा जो डाइबुटिक पेशेंट्स हैं, उनका जो ब्लड शुवर्ड लेवल्स हैं, वो हमेशा कंट्रोल में रहना चाहिए, इसके लबा पेशेंट के कमरे में हमेशा अच्छी साफ सफाई होनी चाहिए, इसके लबा पेशेंट धूल से, मिट्टी से, डर्स से, गीली सर्फिस से, इसके लबा सीलन भरे कमरों से, इससे पेशेंट को बचना चाहिए, फिर भी इन सब प्रिकॉशन के बाद, तो कुछ mucormycosis related symptoms महसूस होते हैं, तो पेशन्ट को तुरंथ ही अपने डॉक्टर से consult करना चाहिए और इलाज स्टार्ट कर देना चाहिए. अब लास्ट में बात करते हैं mucormycosis के treatment के बारे में, तो mucormycosis के treatment में Amphotericin B नाम की antifungal medicine का यूज करा जाता है, और इसके अलाब अगर पेशन्ट के अंदर जो infection है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो पेशन्ट में से जो infected tissue हैं, उसे भी surgery दुवारा हटाया जा सकता है, इसलिए आप कोशिश करें इस बिमारी से बचने की, तो ये थी कुछ important information mucormycosis के symptoms related, इसके risk factors related, इसके preventive tips related और इसके treatments related, और health और medical, especially COVID-19 related, authentic, useful and reliable information के लिए, आप हमारा चैनल दाड़ोखहल जरूर सब्सक्राइब परिए, बाकि अपना ध्यान रखिए, खोश रही है, थैंक यू, टेक क्यार.